नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं एक व्यक्ति जिसने बलात्कार किया और उसी लड़की की उसने हत्या कर दी, उसको मौत की सज़ा सुनाई गई। और मौत की सज़ा सुनाने के बाद अब Supreme Court ने क्या किया है, उसकी सज़ा को बदलते हुए उम्र कैद कर दिया है। अब काफ़ी लोगों को ये बात सुनकर बड़ा ही गुस्सा आएगा कि यार ऐसे व्यक्ति को जीने का कोई हक नहीं है जिसने एक मासूम बच्ची, या फिर कहूँ एक सात साल की एक बच्ची है, बिल्कुल एक सात साल की एक छोटी बच्ची जिसको कुछ नहीं पता, उसके साथ ऐसा दरिंदगी भरा काम किया गया, उसकी हत्या कर दी गई। उस व्यक्ति को जब मौत की सजा सुनाई गई है, फांसी की सजा सुनाई गई है, कोर्ट के द्वारा ही सुनाई गई थी। अब उस सजा को बदलते हुए Supreme Court ने उम्र कैद में कर दिया। अब सोचेंगे यार ऐसा क्यों किया है, ऐसे इंसान को जीने का हक नहीं है, मर जाना चाहिए, मार देना चाहिए। और जो Supreme Court ने ये जो किया है, अपना जो फैसला दिया है, जो ऑलरेडी जो मृत्युदंड के खिलाफ थे, भाई मृत्युदंड के खिलाफ ऑब्वियसली जो ह्यूमन राइट्स वाले हैं वो मृत्युदंड को कभी भी फेवर नहीं करते हैं। वो कहते हैं कि भैया ये अमानवीय चीज़ है, आप जो है वो लोगों को मार नहीं सकते, लोगों से जीने का अधिकार छीन नहीं सकते हैं। तो उनके लिए तो जो फैसला दिया गया वो एक तरीके से मिसाल बन गया है। ओके, अब Supreme Court ने क्या किया, एक बार थोड़ा सा हम इसके बारे में डिस्कस कर लें, फिर हम सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे कि Supreme Court का क्या मत है, लोग जो हैं वो मृत्युदंड के पक्ष में भी हैं, विपक्ष में भी हैं, जो पक्ष वाले हैं वो क्या बोल रहे हैं, जो विपक्ष वाले हैं वो क्या बोल रहे हैं, और कौन कौन से फैसले हुए हैं Supreme Court के अंदर मृत्युदंड को लेकर। इन सब चीज़ों की हम बातें हैं जो इसी इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। अब जो Supreme Court ने बात बोली है कि देखिए जो मृत्युदंड दिया गया था उसको बदलते हुए जो सजा है, या फिर कहीं आजीवन कारावास यानी तीस साल की जो सजा है उसको सुना दिया गया है। और इसमें कोई भी संशोधन नहीं होगा कि भाई कम नहीं होगी या फिर इसके अंदर आपको छुट्टी नहीं दी जाएगी, कुछ भी नहीं। तीस साल मतलब तीस साल आपको जेल के अंदर रहना पड़ेगा। साथ ही साथ Supreme Court ने बोला है कि जो ट्रायल कोर्ट्स हैं, जो वहां पर जजेस हैं, कि आप केवल जो ट्रायल कोर्ट्स के जजेस हैं उनको ये बात बोली कि आप केवल सिर्फ और सिर्फ जो अपराध भयानक प्रवृत्ति का है, प्रकृति का है, तो उसमें आप जो सजा दे रहे हो Capital Punishment की, उसी के ऊपर फोकस मत करिए, आपको फोकस करना चाहिए आजीवन कारावास के ऊपर। ये बात जो है वो Supreme Court ने जो ट्रायल कोर्ट्स हैं उनके जजेस को ये बात बोली है। साथ ही साथ Supreme Court ने Penology यानी दंड शास्त्र, इसका भी उल्लेख किया है। भाई क्या होता है इस चीज को समझिए। Supreme Court ने बोला है कि अगर आप किसी को मौत की सजा सुना रहे हैं, आपने उसको फांसी दे दी, तो क्या वो इंसान सुधर जाएगा क्या? भाई क्या Crime, क्या देश के अंदर ये Crime कम हो जाएगा क्या? भाई वो तो लटक गया, वो क्या सुधरेगा अब? लेकिन क्या इससे लोगों को कोई संदेश जाएगा? क्या इससे समाज के अंदर कोई सुधार आएगा? अभी इसके अंदर ये आंकड़े आपके सामने आएंगे जो आप देखकर हैरान हो जाएंगे कि फांसी की सजा देने से क्या Crime कम हुआ है, यानी बलात्कार जैसे मामले हो गए, जो हत्या जैसे मामले हो गए, क्या वो कम हुए हैं क्या?
आपके सामने अभी आंकड़े आएंगे उसकी को मैं लेकर आया हूं। तो आप इंसान की सोच को सुधारिए, उसकी जो विचारधारा है उसको सही करना है। तो ये जो है वो Supreme Court का मत है। अब देखिए मृत्युदंड जैसा कि क्या होता है कि बहुत ज्यादा जो हीनियस Crime होता है उसके अंदर सबसे हाई लेवल की एक सजा होती है, जो आमतौर पर जिसने हत्या, बलात्कार, देशद्रोह और बहुत ज्यादा गंभीर मामला किया उसके अंदर ये चीज दी जाती है। और मृत्युदंड को सबसे खराब अपराधों के लिए उपयुक्त सजा मानी जाती है, ऐसा देखा जा रहा है। लेकिन जैसा कि इसका विरोध करने वाले भी हैं, इसको कहते हैं कि अमानवीय है, और इस प्रकार लेकर भैया काफी सारे जो लोग हैं वो इसे नैतिकता की एक बहस छिड़ गई है यहाँ पर। और दुनिया भर में जो मानवाधिकारवादी, मतलब कि जो ह्यूमन राइट्स वाले, समाजवादी वाले, ये जो लोग हैं वो कह रहे हैं कि आप मौत की सजा को खत्म कर दीजिए। इवन आपको जानकर हैरानी होगी कि अट्ठानवे देश ऐसे हैं जहां पर Capital Punishment नहीं होती है। और अभी हाल फिलहाल में आपको जानकर हैरानी ये भी होगी कि दो हज़ार पाँच में Supreme Court ने, या फिर कहें कि जो डेथ पेनल्टी दी गई थी बारह सौ इकतालीस लोगों को, उन डेथ पेनल्टी को कन्वर्ट करते हुए लाइफ टर्म के अंदर यानी आजीवन कारावास के अंदर बदला गया है। क्लियर यहाँ पे तो करते आ रहे हैं, कोई ऐसा पहली बार नहीं हुआ है कि पहली बार हो गया, नहीं, ये ऑलरेडी चीजें होती आ रही हैं। आगे चलते हैं। अब मृत्युदंड के पक्ष में जो तर्क दिए गए हैं आप सुन लीजिए। अब मृत्युदंड के पक्ष में ये शायद आपका भी मत हो सकता है कि प्रतिशोध कि प्रतिशोध के प्रमुख सिद्धांतों में से यह एक है कि जिसने जैसा अपराध किया है, जिस व्यक्ति ने जैसा अपराध किया है उस अपराध के अकॉर्डिंग उसको सजा दी जाए। भाई यह तर्क दिया जाता है कि अगर किसी व्यक्ति ने किसी इन, दूसरे इंसान की व्यक्ति, मैं बात कर रहा हूं ए ने, अगर एक बी नाम का एक व्यक्ति है, इस ए ने इस बी को मार दिया है, इससे जीने का अधिकार छीन लिया गया, इस बी को मार दिया गया, तो इस ए को भी जीने का अधिकार नहीं है भाई। तो ये बात बोली जा रही है। साथ ही साथ ये बात बोली जाती है कि अगर आपने इस व्यक्ति को छोड़ दिया, ये बाहर गया, तो ये बाहर जाकर लोगों को भी मारेगा, तो एक तरीके से आप इसको मौत की सजा देकर बाहर के जो लोग हैं, जो निर्दोष लोग हैं, उनको मरने से बचा रहे हो। तो ये तर्क भी दिया जाता है। और साथ ही साथ ये बात भी बोली जाती है कि जो पीड़ित परिवार है, जो न्याय ले न्याय के लिए जो Supreme Court, हाई कोर्ट में आते हैं, तो उनको एक तरीके से संतुष्टि मिलती है। जो मृत्युदंड उन जो पीड़ित मतलब कि जिसने ये अपराध किया होता है, जितना इतना हीनियस Crime किया होता है, जब उसको मौत की सजा मिलती है तो पीड़ित परिवार को कहीं ना कहीं इससे संतुष्टि मिलती है। ऑब्वियसली वो न्याय के लिए गए हैं तो उनको न्याय मिलता है। क्लियर। अब जो मृत्युदंड के विपक्ष में है, यानी एक तरीके से Supreme Court ने जो मानी है, जो चीजें डिस्कस की है, उसको ऑब्जर्व किया है, वो आप सबके सामने यहाँ पर है कि स्टैटिक्स स्टैटिक्स बताते हैं कि जो निवारक प्रक्रिया, मतलब कि आपने जो मृत्युदंड दिया उससे कोई फर्क नहीं पड़ा है बलात्कार और हत्या के अपराधों में। भैया संख्या में कोई कमी नहीं आई। दो हज़ार तेरह के बाद दो हज़ार तेरह के बाद जो बलात्कार के मामलों में जो मृत्यु निर्धारित की गई थी, कहां पर सी आर पी मतलब कि सी पी सी की धारा, I P C की धारा I P C की धारा तीन सौ छिहत्तर ए यहाँ पर जो है वो मृत्युदंड दिया जाता है बलात्कार के मामलों में, यहाँ पर कोई कमी नहीं आई है भाई। इवन कमी छोड़ो, जो बलात्कार की क्रूरता है वो कई गुना बढ़ गई है। तो कहाँ से मृत्युदंड जो है वो एक तरीके से समाज में बलात्कार और हत्या को कम कर रहा है? ये बात सोचने पे मजबूर होते हैं हम कि भाई आपने जो सबसे सर्वोच्च एक हाई लेवल की जो एक सजा होती है वो सजा जो है वो अगर Crime जो है वो कम नहीं कर पा रही है तो कहीं ना कहीं कुछ और चीजें करने की भी जरूरत है। ये Supreme Court का मानना है कि आप उस विचार को खत्म करिए। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आपके सामने ये तीस साल बाद अगर ये बाहर निकलेगा तो इसके सामने जीने का क्या होगा भाई? ये इवन आप मतलब कि आपको पता ही नहीं पता, मैं बता देता हूं कि कोर्ट के अंदर जब ये ऐसे Crime करके जाते हैं, इतने हीनियस Crime करके वो जब जाते हैं तो कईयों को इतना ज़्यादा गिल्ट होता है कि वो खुद कोर्ट से बोलते हैं कि जज साहब हमें फांसी की सजा दे दो, हमें मार दो, हमें जीने का हक नहीं है। लेकिन कोर्ट वहां पर उनको जीने देता है ताकि वो जिए, उनको पता चले कि उन्होंने क्या किया। भाई एक पल मार देने से उसको पता नहीं चलेगा, एक पल में ही वही वो मर गया, लेकिन ये हर पल मरेगा, हर पल अपने उस Crime को याद करेगा जो इसने किया है। इसके ज़्यादा से ज़्यादा ट्रीट किया जाएगा, इसके साथ जैसा बर्ताव होगा तो ये हर पल मरने वाला है तीस सालों तक, इसके अंदर इतना ज़्यादा गिल्ट भर जाएगा। तो एक तरीके से देखने का ये भी होता है कि भाई तूने क्या कर दिया है। अब ये बैठकर सोचेगा कि तीस साल तक जब ये बाहर निकलेगा तो इसके साथ कैसा बर्ताव किया जाएगा, या फिर तीस साल तक जो इसने सहा, ये सब चीज़ें भाई Supreme Court है, ऐसे ही तो हवा में फैसला नहीं दे दिया होगा ना। वहां पर बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे लोग बैठे हैं जो इस चीज़ को फैसला कर रहे हैं कि भाई क्या सही है क्या नहीं है। उन्होंने इस चीज़ को आंका भी है कि भाई जो मृत्युदंड दे रहे हैं उससे कहीं पर भी कमी नहीं आ रही है, कई चीज़ें बढ़ रही हैं, तो कुछ ना कुछ तो कमी रह रही होगी, उसकी तरफ हमें फोकस करना होगा। साथ ही साथ ये बात बोली जाती है कि बेगुनाहों को सजा मिलने की आशंका होती है। ऑब्वियसली किसी को मृत्युदंड दे दी गई और आम तर्क है कि अगर न्याय प्रणाली में गलतियां होती हैं, खामियां होती हैं, क्लियर, यहाँ पे अगर वो चीज़ हो जाती है तो उससे निर्दोष लोग मारे जाते हैं। साथ ही साथ एमनेस्टी इंटरनेशनल ने भी यह बात बोली है कि जब तक मानवीय न्याय यानी ह्यूमन जस्टिस में अगर कुछ ना कुछ कमियां रहेंगी तो ऑब्वियसली निर्दोषों को फांसी देने का जोखिम तो कभी समाप्त हो ही नहीं सकता। और अधिकांश देशों के अंदर तो भैया मृत्युदंड खत्म ही कर दिया गया है, अट्ठानवे देशों में ही मृत्युदंड खत्म कर दिया गया है। अब रिहेबिलिटेशन की बात बोली गई, अगर आपने मृत्युदंड दे दिया तो रिहेबिलिटेशन मतलब कि आपने उस इंसान को सुधार के नहीं बल्कि आपने उसको तो ऊपर ही पहुंचा दिया, तो ये बात बोली जाए उसके समाज में वापसी नहीं होगी। अब देखिए ये आप लोगों का मत हो सकता है कि यार ऐसे इंसान को समाज में रख के भी करेंगे क्या, तो ये बात सोचिए ऐसा इंसान को जब उसको पता है कि उसको समाज में नहीं रखा जाएगा तो वो कितने पल मरेगा, ये बात सोचने वाली है। ओके, देखिए आपका अपना अपना मत हो सकता है, आप कह सकते हैं कि भाई नहीं ऐसे इंसान को नहीं जीने देना चाहिए, उसने एक सात साल की बच्ची के साथ ऐसा घिनौना काम किया है जिसको कुछ नहीं पता था, दुनियादारी का नहीं पता था, वो एक बच्ची थी छोटी सी, उसके साथ ऐसा घिनौना काम कर दिया जाता है। तो कहीं से भी ये आपके अपने मत हो सकते हैं और इसके ऊपर विवाद चलता है, बहस चल भी रही है यहाँ पर। अब थोड़ा बहुत हम अपने भारत के बारे में जहां पर मृत्युदंड की स्थिति है उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। देखिए, जब नाइनटीन फिफ्टी फाइव था, नाइनटीन फिफ्टी फाइव में आपराधिक प्रक्रिया संशोधन अधिनियम यानी C R P C criminal procedure amendment act nineteen fifty five में, ये इससे पहले की बात कर रहा हूं कि जहां पर मृत्युदंड जो एक मृत्युदंड चाहे एक नियम था और आजीवन कारावास एक तरीके से अपवाद थी, मतलब कि ज्यादातर मृत्युदंड के ऊपर ही फोकस किया जाता था और लाइफ लाइफ इम्प्रिजनमेंट के ऊपर कम फोकस होता था। साथ ही साथ अगर Supreme Court ने या न्यायालय ने मृत्युदंड के जगह पे कोई हल्का दंड दे दिया है तो भैया उसका स्पष्टीकरण देना पड़ता था। ये बात पहले की हो रही है, कब से पहले की? Criminal procedure amendment act nineteen fifty five से पहले की बात हो रही है। फिर क्या होता है, अमेंडमेंट के बाद उन्नीस सौ पचपन के बाद संशोधन हो जाता है, तो न्यायालय को किसी को अगर आजीवन कारावास देनी है तो इसके लिए वो आजाद हो जाते हैं, उनके पास पावर आती है। लेकिन पहले नहीं थी, पहले एग्जम्पशन होता था, मृत्युदंड के ऊपर फोकस करो। बाद में क्या हुआ भैया, मृत्युदंड आप जो है वो आजीवन कारावास भी दे सकते हो। और एक चीज ध्यान रखना, C R P C nineteen seventy three की सेक्शन तीन सौ चौवन का क्लोज थ्री के अनुसार न्यायालयों को अधिकतम दंड देने हेतु लिखित में कारण बताना होता है। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट लाइन है कि सी आर पी सी की कौन सा सेक्शन है, तीन सौ चौवन का क्लोज थ्री के अकॉर्डिंग भाई न्यायालय ने अगर एक सर्वोच्च दंड दिया है, सबसे ज्यादा दंड दिया है, तो उसका कारण बताना पड़ेगा। और आज की डेट में वर्तमान में परिस्थिति क्या हो गई है, विपरीत हो गई है। पहले ये होती थी कि मृत्युदंड नियम होता था, लेकिन अब क्या हो गई है, आजीवन कारावास की सजा एक नियम बन गई है। एक तो ये चीज, और साथ ही साथ जब आजीवन कारावास एक अपवाद था, लेकिन आज की डेट में मृत्युदंड की सजा एक अपवाद है, यानी उल्टा हो गया है कि ज्यादातर हो सके तो आजीवन कारावास दीजिए, मृत्युदंड जो है वो बहुत ज्यादा मतलब दुर्बल दुर्लभतम केस में, मतलब यानी रेयरेस्ट केस के अंदर जो है वो मृत्युदंड की सजा दी जानी चाहिए। ये आज की डेट की कंडीशन है। क्लियर। इसके अलावा सुप्रीम जो यू एन है, संयुक्त राष्ट्र है, उसने भी कहा है कि सभी देशों को वैश्विक तौर पर जो है वो मृत्युदंड के ऊपर रोक लगानी चाहिए। लेकिन भारत अभी भी लगा हुआ है मृत्युदंड देने की। नहीं, ऐसा नहीं है कि भारत सबसे ज्यादा टॉप में मृत्युदंड देने पे, नहीं भाई, ऐसा नहीं है। भारत का एक दृष्टिकोण भी सुन लीजिए भैया, जो इंसान इतना ज्यादा घिनौना काम कर रहा है, जानबूझकर ऐसी घटिया हरकतें कर रहा है, ऐसा घिनौना काम कर रहा है, उसने किसी की हत्या कर दी है, तो भाई आप उसके लिए बोल रहे हो कि सजा कम कर दें। अगर सजा कम कर दी गई है तो एक तरीके से कानून की तो प्रभाव है वो तो कम हो गया, और उस तरीके से तो भैया उसको तो कोई सजा नहीं होगी, लोग मजाक और उड़ाने लग जाएंगे यार कानून का। भाई कानून कानून को फिर सीरियस कौन लेगा वहां पर? लोग तो अपनी मन चाहे, भाई उनको पता चलेगा यार मुझे तो कुछ होना नहीं है, थोड़े टाइम जाऊंगा जेल से बाहर आ जाऊंगा, तो भाई जो मर्जी मैं वो कर लूं। तो भारत ने बोला है कि भैया पर कानून का एक तरीके से मजाक उड़ने लग जाएगा वहां पर, हम नहीं कर सकते ये सब चीजें। अब साथ ही साथ इसके बाद भारत सरकार की बात है कि भारत ने क्या बोला कि देखिए नाइनटीन सिक्सटी सेवन में लॉ कमीशन ने अपनी थर्टी फिफ्थ रिपोर्ट दी थी, जिस रिपोर्ट में उन्होंने खुद बोला था लॉ कमीशन ने कि देखिए मृत्युदंड को खत्म कर दो, लेकिन भारत सरकार ने कहा कि नहीं भाई हम नहीं कर सकते। क्लियर। और एक थोड़ा सा आंकड़ा आपके सामने ये है कि नाइनटीन फोर्टी सेवन के बाद, स्वतंत्रता के बाद सात सौ बीस लोगों को फांसी हुई है, जो कि अधीनस्थ न्यायालयों द्वारा मौत की सजा पाने वाले लोगों का एक छोटा सा अंश है। ठीक है। और अधिकांश मामलों में मृत्युदंड को आजीवन कारावास में बदल दिया गया था। यह हमने थोड़ी देर पहले देखा था, आपके सामने जो इमेज थी उसमें मैंने दिखाया भी था। और कुछ मामलों में तो उच्च न्यायालयों ने इसे बरी भी कर दिया, मतलब भैया माफ तो किया ही किया, मतलब एक तरीके से कम्यूट, मतलब सजा को बदला, कईयों की तो भैया सजा ही माफ कर दी, करे भाई जाओ यहाँ से, तो ये बात किया गया है। अब मृत्युदंड के लिए भाई काफ़ी सारी बहस भी हुई है Supreme Court में। अब उन बहस को सुनिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़ें। जैसे आपके सामने यहाँ पर है जगमोहन सिंह बनाम उत्तर प्रदेश राज्यवाद नाइनटीन सेवेंटी थ्री, एक तरीके से का केस है। अब काफ़ी सारों को ये पता होता है ना कि जगमोहन, ये बनाम का मतलब क्या होता है, उत्तर प्रदेश राज्यवाद क्या होता है, ये चीज़ें मैंने डिस्कस कर रखी हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो नहीं, चैनल में आप लोगों को एक प्लेलिस्ट बनेगी पॉलिटी, पॉलिटी करके मैंने एक प्लेलिस्ट बना रखी है, तो जहाँ पर मैंने ये सब चीज़ें आपको डिस्कस की हुई हैं पॉलिटी से रिलेटेड, ये वर्सेस क्या होता है, ये बेंच क्या होते हैं, इन सब चीज़ों को डिस्कस मैंने किया हुआ है। अब सुनिए, Jagmohan Singh versus state of U P nineteen seventy three case होता है। उसमें देखिए आपको पता है कि आर्टिकल इक्कीस जो है वो कहता है कि जीने का अधिकार है। भाई ये जो आर्टिकल है किसी से छीना नहीं जा सकता। लेकिन यहां पर समझिए बहुत जबरदस्त उम्दा लेवल का चीज है कि अगर किसी इंसान के साथ भैया लॉ के अकॉर्डिंग जो कानून व्यवस्था की गई है और उस कानून व्यवस्था के अनुसार किसी को सजा दी गई है, भाई इस चीज को सुनना बहुत बढ़िया चीज है कि सी आर पी सी, देखिए सी आर पी सी और भारतीय साक्ष्य अधिनियम यानी भारतीय यानी Indian evidence act nineteen seventy two के तहत कानूनी रूप से स्थापित प्रक्रियाओं के अनुसार, यानी लॉ जो है, जो देश के अंदर लॉ है, उस लॉ के अकॉर्डिंग, प्रोसीजर के अकॉर्डिंग जो सजा दी गई है मुकदमे में, मुकदमे के बाद जो सुनाई गई जो मौत की सजा है वो आर्टिकल इक्कीस, आर्टिकल इक्कीस के तहत असंवैधानिक नहीं है। अभी सुनो जरा, ये असंवैधानिक का मतलब क्या, अनकॉन्स्टिट्यूशनल। आर्टिकल इक्कीस कहता है कि हर इंसान को जीने का अधिकार है, उससे आप जीने का अधिकार नहीं छीन सकते। तो ये केस हुआ यहाँ पर नाइनटीन सेवेंटी थ्री में, भाई जीने का अधिकार आप छीन नहीं सकते। तो Supreme Court ने बोला कि भैया जो देश के अंदर लॉ है उस लॉ के अकॉर्डिंग किसी व्यक्ति को अगर सजा दी जा रही है, सारे मुकदमे हो गए, ये स, ये सारे स्पष्ट हो जाते हैं, एविडेंस मिल जाते हैं। एविडेंस कौन सा एक्ट के तहत, भारतीय साक्ष्य अधिनियम नाइनटीन सेवेंटी टू के तहत अगर सारे एविडेंस मिल जाते हैं, उसके तहत अगर किसी व्यक्ति को मौत की सजा दी जा रही है तो वो असंवैधानिक नहीं है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर राजेंद्र प्रसाद बनाम उत्तर प्रदेश राज्यवाद नाइनटीन सेवेंटी नाइन में हुआ, जिसमें Supreme Court ने कहा कि यदि एक व्यक्ति का अपराधी, मतलब कि जिसने अपराध सोच समझकर एक प्लानिंग के तहत बहुत खतरनाक तरीके से मतलब समाज की सुरक्षा को खतरे में डाला है, तो अगर ऐसा चीज होता है तो उस व्यक्ति के मौलिक अधिकारों को भी समाप्त किया जा सकता है। भाई साहब इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट केस हैं ये आप लोगों के सामने। पॉलिटी जब आप करोगे तो आपको समझेंगे कि होता है ना कि अपना आर्टिकल जो है हम पढ़ते हैं फोर्टीन से लेकर थर्टी फाइव तक, जहां पर हमारे सामने हम बात करते हैं कि हमें फ्रीडम है आ, अपने थॉट को एक्सप्रेस करने की, हमें धर्म को मानने की, अभी इवन धर्म के ऊपर जैसे रिलीजन आर्टिकल ट्वेंटी फाइव के ऊपर जैसे कर्नाटक में बहस चल रही, तो ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको समझने में, पॉलिटी को समझने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। अब आगे चलते हैं। इसके अलावा बच्चन सिंह बनाम पंजाब राज्यवाद नाइनटीन एटी हुआ। Supreme Court ने, देखिए Supreme Court ने यहाँ पर दुर्लभ से दुर्लभतम मामलों की एक तरीके से इस चीज़ को सामने लेकर आए, इसको इस चीज़ को इंट्रोड्यूस किया और इसमें कहा कि भैया इनको छोड़कर इनको छोड़कर आप मृत्युदंड मत दीजिए। ये अगर कोई केस जो है वो rarest rarest of rare case है, उस मामले में जो है आप मृत्युदंड दीजिए। वो कौन कौन से हैं? वो है हत्या बहुत भयंकर तरीके से की गई हो, शैतानी, विद्रोही, निंदनीय तरीके से की जाती हो, ताकि समुदाय में एक तरीके के अत्यधिक आक्रोश पैदा हो, तो भैया वहां पर जो है वो रेयरेस्ट केस में, रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस में शामिल होगा। और जब हत्या के पीछे का मकसद पूरी तरह से भ्रष्टता और क्रूरता है, तो भैया वो वो चीज किसमें, दुर्लभ से दुर्लभतम मामले में वो शामिल होगा। क्लियर। अब यहाँ पर एक देखिए नाइनटीन एटी में हुआ ये ये बच्चन सिंह बनाम पंजाब राज्यवाद। फिर नाइनटीन एटी थ्री में देखिए माछी सिंह बनाम पंजाब राज्यवाद नाइनटीन एटी थ्री, इसमें सर्वोच्च न्यायालय ने किसी मामले को, देखिए कितनी इंपॉर्टेंट चीज है, किसी मामले को दुर्लभतम मामले की श्रेणी में शामिल करना या फिर नहीं करना, इसके विचार यहां पर प्रस्तुत किए गए थे। भैया आपने तो बोल दिया कि दुर्लभ से दुर्लभतम मामलों में सजा होनी चाहिए मृत्युदंड, लेकिन वो कौन से, वो यहाँ पर बहस हो रही है इसके ऊपर। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें हैं। I hope so आप लोगों की चीजें समझ में आ रही होंगी। खैर बात आगे की राह क्या है, देखिए आगे की राह है कि केवल सजा बढ़ाने के बजाय महिलाएं हैं, जो बच्चे हैं, इनके खिलाफ अपराधों को निपटने के लिए एक व्यापक रूप से सामाजिक सुधारों में निरंतर मतलब शासन संबंधी प्रयासों और जांच एवं रिपोर्टिंग के तंत्र को मजबूत करने की बहुत ज़्यादा जरूरत है। खैर तो ये तो था आज के सामने आपका इशू कि भाई आपने जो देखा है कि Supreme Court ने एक जो डेथ पेनल्टी थी, जो Capital Punishment थी, उसको बदलकर कम्यूट करके किस में कर दिया गया भैया, आजीवन कारावास में कर दिया गया। बहुत सारी चीज़ें आपको जानने को मिली होंगी, आपके भी अपने पक्ष हो सकते हैं, आपके भी अपने विपक्ष, तर्क वितर्क हो सकते हैं। एक पढ़े लिखे इंसान की तो यही तो पहचान होती है कि भैया वो अपने विचार लिख सकता है सोच समझ कर, ऐसे ही नहीं, आप सोचिए इन चीज़ों के बारे में। खैर ये तो था बस आज के लिए इस वीडियो में ही। अब आपको पीडीएफ जो है वो आप लोगों को टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ वीडियो पसंद आई है तो थोड़ा बहुत सपोर्ट हमें भी कर सकते हैं लाइक करके, सब्सक्राइब करके चैनल को, और ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर दीजिए वीडियो को एज वेल एज चैनल को। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.